Hello student, welcome to my YouTube channel AkhilMath Classes. तो आज इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं वर्कशीट नंबर टू का दूसरा क्वेश्चन। तो पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन को डिस्कस किया था, तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू क्या लिखा हुआ है, triangle A B C is isosceles with A B equal to A C. ठीक है, ध्यान से समझो इस चीज़ को क्या लिखा है यहाँ पर। जो ट्रायंगल हमारा ए बी सी है वो एक आइसोस्केलेस ट्रायंगल है। ठीक है, देखो यहाँ पर ट्रायंगल ए बी सी जो आइसोस्केलेस ट्रायंगल है, ए बी इक्वल है ए सी के साथ, तो जो ए बी जो साइड है वो इक्वल है ए सी के साथ। यहाँ तक समझ में आ रहा है, क्योंकि आइसोस्केलेस ट्रायंगल के दो साइड इक्वल होते हैं। तो कौन से दो साइड इक्वल है यहाँ पर गिवन कर दिया है कि ए बी बराबर है ए सी के साथ। तो यहाँ पर देखो ए बी इक्वल है ए सी के साथ। फिर देखो यहाँ पर नीचे क्या लिखा हुआ है, लाइन सेगमेंट ए डी। देखो मैं आपको यहाँ पर फिगर मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर मैंने फिगर ड्रॉ किया है, देखो हम ये वाला फिगर देखेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन यहाँ बोला है लाइन सेगमेंट ए डी, मतलब ये जो लाइन सेगमेंट है हमारा ए डी, ध्यान से देखो लाइन सेगमेंट ये है हमारा ए डी। देखो यहाँ पर जो लाइन सेगमेंट हमारा ए डी जो है, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन में बोला है line segment A D bisect A angle A. ये जो लाइन सेगमेंट हमारा ए डी जो है वो एंगल ए, ये हम यहाँ पर हमारा एंगल ए है, ये वाला जो पोर्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वाला पोर्शन क्या है हमारा एंगल ए है, ये वाला जो पोर्शन है हमारा एंगल ए है। ठीक है, तो एंगल ए को ये जो ए डी जो लाइन सेगमेंट है ये क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट का मतलब आधा होता है, मैंने आपको समझाया था बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है, आधा। तो जो ए डी लाइन सेगमेंट है वो एंगल ए को क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट मतलब आधा कर रहा है, आधा कर रहा है मतलब यहाँ, एक मिनट में आपको समझाता हूँ। अगर A D line segment angle A, ये होल एंगल ए को अगर बाइसेक्ट करता है, इसका मतलब यहाँ से जो अभी मैंने यहाँ पर जो अभी एंगल ड्रॉ किया, देखो इसका ये एंगल का मेजरमेंट जो होगा, ये एंगल का मेजरमेंट भी वही होगा, क्योंकि ये जो एडी लाइन सेगमेंट क्या किया, ये होल एंगल ए को बाइसेक्ट कर दिया। बाइसेक्ट कर दिया मतलब ये दो हाफ में डिवाइड हो गया, मतलब ये यहाँ पर आता यहाँ पर आता। अगर यहाँ पर कुछ भी मेजरमेंट होता, सपोज यहाँ पर एंगल ए का मेजरमेंट सिक्सटी डिग्री होता है, तो यहाँ से यहाँ तक थर्टी डिग्री है और यहाँ से यहाँ थर्टी डिग्री हो जाता। कुछ भी आप मेजरमेंट यहाँ पर मान सकते हो। ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर एडी लाइन जब से AD line segment angle A को बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब यहाँ यहाँ तक जो एंगल होगा यहाँ तक एंगल वही होगा। अब बोले सर यहाँ तक कम एंगल मतलब कौन सा एंगल, मतलब मैं बोल रहा हूँ बी ए डी एंगल के बारे में, मतलब एंगल बी ए डी का मेजरमेंट जो होगा, एंगल सी ए डी मतलब कौन सा, ये वाला एंगल सी ए डी मतलब ये वाला एंगल, ठीक है, बी ए डी मतलब ये वाला एंगल, ये दोनों इक्वल मेजरमेंट के होंगे। यहाँ तो सबको समझ में आ रहा है। फिर यहाँ पर सवाल बोल रहे हैं find the third pair of the corresponding part, third pair of corresponding part निकालो, जिससे कि ये दोनों ट्रायंगल जो है हमारा, कौन से ट्रायंगल के बारे में बोल रहे हैं, कौन से ट्रायंगल के बारे में बोल रहे हैं हमको, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है ए डी बी और ए डी सी, मतलब ए डी बी, ध्यान से मेरे हाथ को देखो, ए डी बी ये वाला ट्रायंगल और दूसरा ए डी सी, क्योंकि दो ट्रायंगल को ही कॉन्ग्रुएंट प्रूव करते हैं ना, एक ट्रायंगल अकेला तो कॉन्ग्रुएंट होगा ही नहीं, तो हमें दो ट्रायंगल हमेशा गिवन किया होता है। तो हमें अभी निकालना है ट्रायंगल ए डी बी को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है हमें ए डी के साथ, बट यहाँ पर बट वन कंडीशन यहाँ पर बोला है कि एस एस कंडीशन ही, एस एस का जो कॉन्ग्रुएंस कंडीशन है उससे ही हमें प्रूफ करना है। तो एस एस में क्या होता है बच्चों, दो करस्पॉन्डिंग साइड और उनके उन, उनके इंक्लूडेड एंगल, दो करस्पॉन्डिंग साइड और उनके इंक्लूडेड एंगल। तो यहाँ पर देखो ऐसा कुछ हो रहा है, यस हो रहा है। देखो गिवन पार्ट देखो पहले कि ए बी इक्वल है किसके साथ, ए सी के साथ, और हमने यहाँ पर देखा कि ए डी बाय ए डी क्या है, लाइन सेगमेंट जो कि एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब यहाँ पर जो एंगल होगा बी ए डी का एंगल जो मेजरमेंट होगा सी ए डी का एंगल मेजरमेंट वही होगा। तो हमें तो ये एक मिल गया, ये यहाँ ये दोनों तो इक्वल थे, ए बी बराबर था ए सी के साथ, और ये दोनों भी हमें इक्वल मिल गए हैं, ये दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, दोनों इक्वल हैं, ये दोनों करस्पॉन्डिंग, ठीक है, ये दोनों जो करस्पॉन्डिंग एंगल है, क्योंकि ये एंगल का करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होगा, ये होगा, सिंपल से बात है। और एक बार बोलता हूँ ध्यान से सुनो, ए बी डी जो ट्रायंगल है, यहाँ ये जो एंगल है, एंगल जो यहाँ पर ए है, मतलब इसका एंगल ए तो नहीं बोलेंगे, फुल नाम बोलो इसको, एंगल ए कहने से टोटल को समझेगा, इसलिए इसका फुल नाम दो। अगर मैं बोलूँ triangle A B D, A B जो ए बी डी जो ट्रायंगल है हमारा, ये, ये वाला जो एंगल, इसका नेमिंग क्या बोलोगे आप, B A D, B A D का मेजरमेंट जो है सी ए डी का मेजरमेंट वही है। तो जो ट्रायंगल है हमारा ए बी डी जो है, ये जो हमारा एंगल बी ए डी मतलब कौन सा एंगल, ये वाला एंगल जो है, इसका ये एंगल, ये जो एंगल है इस ट्रायंगल का ये वाला एंगल इस ट्रायंगल के कौन से एंगल के साथ कॉरेस्पॉन्डिंग होगा, ये वाला एंगल के साथ कॉरेस्पॉन्डिंग होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं बताओ मुझे। ये जो ट्रायंगल है हमारा, ये जो एंगल का, ये एंगल कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इसमें, इसमें कौन सा होगा, कौन सा एंगल होगा, ऑब्वियसली ये वाला एंगल होगा। तो अभी देखो ये दोनों इक्वल है, इसका मतलब कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स हमारे इक्वल है, यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है और कॉरेस्पॉन्डिंग साइड इक्वल है। और एक, और एक एडिशनल साइड कौन से होने से ये हमारा एस एस कंडीशन हो जाएगा, एस एस कंडीशन हो जाएगा, क्योंकि हमें एक साइड यहाँ पर देखो, एक, एक साइड तो हमको पता चल रहा है ए बी और ए सी इक्वल है, दूसरे कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल में पता चल रहा है ये वाला एंगल, ये वाला एंगल पता चल रहा है हमें इक्वल है, और तीसरा और एक साइड हमें चाहिए ताकि वो हो जाए, और वो साइड कहाँ पर होना चाहिए, ये वाला, और हमारे पास कुछ ऑप्शन ही नहीं है, हमें ये वाला साइड को इक्वल करना है। तो क्या ए डी इक्वल होगा? यस ए डी इक्वल है, क्योंकि देखो ए डी जो है ये दोनों ट्रायंगल का, ये दोनों ट्रायंगल का कॉमन पार्ट है, A D is the common part of this two triangle, A D जो है ये दोनों ट्रायंगल का कॉमन पार्ट है, इसीलिए ये ट्रायंगल हमारा एस एस कंडीशन में कॉन्ग्रुएंट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर find the third pair of corresponding part, यहाँ बोले third pair of corresponding part क्या होगा, तो दो तो हमें गिवन है, कौन सा गिवन था, ये वाला जो दो यहाँ पे जो कॉरेस्पॉन्डिंग, एक corresponding one pair of corresponding side that is A B and A C, and the second जो सेकंड हमारा, हमारा जो कॉरेस्पॉन्डिंग जो पार्ट है हमारा कौन सा, ये वाला एंगल इक्वल होगा इसके साथ। ठीक है, अब तीसरा क्या होगा, थर्ड पेयर हमें बोल रहा है थर्ड पेयर लिखो, दो पेयर तो हो चुके, थर्ड पेयर क्या होगा, थर्ड पेयर होगा हमारा ए डी, मतलब ए डी बराबर ए डी। ठीक है, यही है हमारा थर्ड पेयर, यही है हमारा थर्ड पेयर।
सबको समझ में आ रहा है ये वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो आप स्टेटमेंट I think लिख लोगे, इतना कुछ दिक्कत नहीं होगी इसको स्टेटमेंट लिखने के लिए, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो आपने समझ लिया यहाँ पर कैसे करना है इसको, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं आगे। फिर यहाँ पर सवाल पूछा है कि क्या यहाँ पर इस, यहाँ पर देखो ये लिखा है is it true to say that B D बराबर होगा सी डी के साथ। हम दोनों ट्रायंगल को ऑलरेडी कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर चुके हैं। देखो हमने प्रूफ कर दिया कि ट्रायंगल जो ए डी बी है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल ए डी सी के साथ, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हमने, हमने ये चीज, ये स्टेटमेंट हमने प्रूफ कर दिया है बाय S A S condition से हमने प्रूफ कर दिया है। इतना प्रूफ करने के बाद फिर हम क्वेश्चन में देखें, क्वेश्चन में और एक सवाल यहाँ पर पूछा गया है। क्या सवाल है वो, is it true to say that B D equal to C D. क्या ये कहना सच होगा कि बी डी जो है वो सी डी के साथ इक्वल है? क्वेश्चन यहाँ बोल रहा है कि अगर ये, ये दोनों ट्रायंगल तो हमने कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया है, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने के बाद ही वो ये सवाल पूछ रहे हैं हमसे कि ये जो साइड है हमारा बी डी, ये जो साइड हमारा बी डी है, क्या ये सी डी के साथ इक्वल हो सकता है? हम बोलेंगे यस, साइड जो हमारा बी डी है वो सी डी के साथ इक्वल हो सकता है। क्यों हो इक्वल हो सकता है ना, अब मैं आपको समझाया था बाय सी पी सी टी। अब ये मत पूछना सर ये क्या है सी पी सी टी, क्योंकि अच्छी तरह इसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना है, नहीं देखो जाकर देख लेना सी पी सी टी क्या है। अगर ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं, दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं, उनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल होंगे, हम सिर्फ इतना लिख देंगे सी पी सी टी। इसके बारे में मैं नहीं बोलूंगा ज़्यादा कुछ, क्योंकि मैंने इस, इसके ऊपर ऑलरेडी एक बड़ा सा, एक बहुत ही बढ़िया वीडियो मैंने, अ, लंबा सा वीडियो बना कर रखा है सी पी सी टी के बारे में, corresponding, corresponding, uh, part of congruent triangle, इसका मतलब ये है सीपीसीटी। आप जाके देख लो, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा वो वीडियो, सीपीसीटी थंबनेल में ही लिखा होगा CPCT concept, concept of CPCT, तो आप जाकर उसको देख लो, आपको समझ में आ जाएगा। तो ये जो यहाँ पर लास्ट में जो सवाल पूछा था, क्या बीडी बराबर है सीडी के साथ, यस इक्वल होगा, यस, यहाँ पे आप लिखोगे yes BD equal to CD, यहाँ पे सिर्फ रीजन आपको यही लिखना है सीपीसीटी, और कुछ नहीं लिखना है, बस हो गया, ठीक है। समझ में आ रहा है सबको? तो क्वेश्चन नंबर टू हमारे यहाँ पर खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे question number three. Okay, question number two यहाँ पर फिनिश। और रहा सवाल जो क्वेश्चन नंबर टू का स्टेटमेंट का था, आप I think लिख सकते हो। पहले गिवन लिखना, टू प्रूफ लिखना, टू प्रूफ में ये लिखना कि ट्रायंगल एडीबी कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है ट्रायंगल एडीसी के साथ बाय एस ए एस कंडीशन से मैं प्रूव करना है। दो पेयर लिखना, दो पेयर जो इक्वल था उसको लिख देना, थर्ड पेयर में लिख देना this is the additional information, या फिर this is the third pair of corresponding part which make the triangle ADB congruent triangle ADC by S A S condition, ठीक है। तो जो पहला क्वेश्चन नहीं देखा जाके देख लो, पहला क्वेश्चन में मैंने स्टेटमेंट बताया था कैसे लिखना है। तो जो पहला क्वेश्चन समझ गया होगा वो दूसरा क्वेश्चन भी समझ जाएगा कैसे स्टेटमेंट लिखना है। सिर्फ स्टेटमेंट के बारे में बोल रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर टू तो ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूँ। सिर्फ स्टेटमेंट का अगर स्टेटमेंट आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर टू का, तब पहला वीडियो देखो क्वेश्चन नंबर वन का, प्रीवियस वीडियो क्वेश्चन नंबर वन का देखो, मैंने स्टेटमेंट लिखा था, ठीक है। तो I think question number one and two हमारा वर्कशीट टू का question number one and two, one को तो पहले वीडियो में खत्म किया था, ये दूसरा वीडियो में क्वेश्चन नंबर टू हमारा खत्म हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, जो कि बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ये वाला थ्री नंबर, तो इस वीडियो में नहीं करेंगे, ये लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री स्टार्ट करेंगे। ओके, तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, चलो बाय।